बहुत सेट जी था वह बहुत कंजूस था एक दमडी भी खर्ष करने में उसके प्राण निकल जाते थे लोगों से काम कराने के बाद उनके पैसे देने में वह लोगों को बहुत परेशान करता था उसी सेट जी ने एक चित्रकार से अपना एक चित्र बनवाया जब चित्रकार अपने बनाये हुए चित्र के पैसे माहिने के लिए सेट जी के पास पहुचा तो उसे सेट जी ने यह कहा कि चित्र ठीक नहीं है दोबारा बना कर लाओ चित्रकार ने सेट जी का दोबारा एक चित्र बनवा कर उने दिया लेकिन कई बार चित्र देने पर भी सेट जी ने उसे यही जवाब दिया कि चित्र ठीक नहीं है दोबारा बना दर लाओ क्रोधित होकर चित्रकार ने सेट जी को दिये हुए अपने सारे चित्रों के पैसों का तकादा कर लिया लेकिन धूर्द सेट जी ने उसे यहाँ जवाब दिया कि कैसे पैसे जब मेरा चित्र ठीक बना ही नहीं है तो मैं पैसे किस बात के दूँ बेचारा चित्रकार परेशान होकर अपने घर लोट गया परेशानी का कारण पूछने पर चित्रकार ने अपने पत्नी को सारी बाते बताई चित्रकार की पत्नी बहुत बुद्धिमान थी वह चित्रकार से बोली कि आप दर्वार में जाकर न्याय के लिए फरियात कीजिए आपको वहाँ जरूर न्याय मिलेगा लेकिन चित्रकार बहुत ही निराश हो चुका था चित्रकार ने कहा कि वह एक गरीब आदमी है और दर्वार में मुझ गरीब आदमी की कौन सुनेगा इस पर चित्रकार की पत्नी बोली की बाद्शाह अकबर बहुत ही दयालू है और वह न्याय प्रिय भी है उनकी सहायता के लिए उनके दर्वार में नौनो रत नहीं है आप दर्वार में जाईए आपको हाँ ज़रूर नयाय मिलेगा दूसरे दिन चित्रकार बाद्शाह अकबर के दर्वार जा पहुचा और उन्होंने बाद्शाह अकबर को सारा किस्सा सुना दिया बाच्षा आगबर ने चित्रों को लेकर सेट जी को दर्वार में बुलवा लिया उन्होंने सेट जी से पूछा कि तुम्हारे चित्रों में क्या कमी है तब सेट जी ने यह जवाब दिया कि खुजूर इन में से कोई भी चित्र मेरे चेहरे जैसा नहीं है सेट जी का यह जवाब सुनकर बात्षा आगबर परेशानी में पड़ गए बहुत देर तब विचार करने पर भी उन्हें कुछ समझ में नहीं आया तब उन्होंने बीर्बल से न्याय करने के लिए खाए बीर्बल ने सारी वाते ध्यान से सुनी और तुरन समझ गए कि सेट जी चहरा बदलने में निपुण है चित्रकार को पैसे देने ना पड़े इसलिए सेट जी नाटक कर रहा है और इसलिए उसे सही रास्ते पर लाना होगा कला और कलाकार का सनमान करने से कला और संस्कूरती की रक्षा होती है और संवर्धन होता है निपुण कलाकारों का जिस देश में सनमान होता है वो हदेश विश्वविख्यात होता है इसलिए बिर्वल ने चित्रकार से कहा कि सच मुझ तुम्हारे चित्र में बहुत सी कमिया है तीन दिनों बाद तुम सेट जी का हुबहु चित्र बनाकर दर्वार में ले आना तुम्हें तुम्हारे पैसे मिल जाएंगे सेट जी भी दर्वार में आकर तुम्हें पैसे दे देंगे सेट जी घर चले गया बीरबल ने चित्रकार से कहा कि तीन दिनों बाद तुम्हें एक बड़ासा दर्पन लेकर दर्वार में उपस्तित हो जाना तीन दिनों बाद जब सेट जी दर्वार में आए तब चित्रकार ने एक बड़ा सा दर्बंड सेट जी के सामने रखा और कहा तुम्हारा चित्र तयार है दर्बंड में अपना प्रतिविम्ब लेकर सेट जी बोले लेकिन यह तो दर्बंड है परन्तु यही असली चित्र है बीरबल बोले यही तुम्हारा असली रूप है है या नहीं सेट जी बोले जी हाँ अपनी चाला की पकड़े जाने पर सेट जी बहुत लज्जित हुए उन्होंने चित्रकार को अपना महनताना दे दिया चित्रकार भी सभी का आभार प्रदर्शित कर अपने घर चला गया इस प्रकात बाच्षा अकबर की कई समस्याओं का समाधान बीरबल अपनी चतुराई और बुद्धिमानी से किया करते थे इस बार भी बीरबल ने अपनी बुद्धिमानी से और चतुराई से दूद का द झाल झाल